मासूम बच्ची के साथ दरिंदगी करने वाला दरिंदा पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। दरिंदा मानसिक रूप से विक्षिप्त मालूम पड़ता है। आरोपी ने अपना जुर्म भी कबूल लिया है।
मासूम के साथ दरिंदगी। दरिंदगी करने वाला दरिंदा दबोचा। पुलिस कर रही है दरिंदे का इंतजाम। ये वो दरिंदा है जिस दरिंदे ने मासूम की जिंदगी के साथ खिलवाड़ किया, जिस मासूम की उम्र अभी खेलने कूदने की थी, उस उम्र में दरिंदे ने मासूम बच्ची के साथ दरिंदगी का घिनौना कांड किया। ऐसी हरकत जिसने सभी को झकझोर कर रख दिया था। मामला थाना सागर नगला पुलिया आगरा कैंट का है। मासूम बच्ची शौच के लिए गई थी, तभी दरिंदे शाहिद उस्मानी ने मासूम बच्ची को दबोच लिया और दरिंदगी कर डाली। मारपीट भी दरिंदे ने जमकर की। खून से लथपथ हालत में मासूम बच्ची घर पहुँची थी। उसके बाद लोगों में गुस्सा व्याप्त हो गया। गुस्साए लोगों ने आंदोलन शुरू कर दिया था। धरना दिया जा रहा था, प्रदर्शन भी किया गया था। दरिंदे को पुलिस ने दबोच लिया है। दरिंदा सईद उस्मानी पास का ही रहने वाला बताया गया है।
तेरह तीन दो हज़ार तेईस को एक नौ वर्ष की बच्ची के के साथ थाना शाहगंज क्षेत्र में दुष्कर्म का मामला प्रकाश में आया था। इसमें पुलिस ने कार्रवाई करते हुए इसमें शामिल अभियुक्त, जिसका नाम शाहिद उस्मानी पुत्र जहीर उस्मानी, निवासी शिवनगर गाटर वाली गली, थाना शाहगंज, आगरा है, को गिरफ्तार कर लिया है। जब बच्ची वहाँ सुबह सुबह शौच करने के लिए गई थी, यह व्यक्ति वहीं मौजूद था और उस बच्ची को देखकर उसे उठाकर ले गया और इसने उसके साथ दुष्कर्म किया और जो चोटें भी आई थी, इसी ने उसे पहुंचाई थी। इसके बाद से वो फरार हो गया। पुलिस ने गिरफ्तारी के बाद अभियुक्त को मौके ले, जब मौके पर ले जाकर धारा 27 के अंतर्गत पूरे घटना का वीडियो बनाया है, जिसमें उस, वो खुद एक्सप्लेन कर रहा है कि उसने कैसे कैसे घटना की है।
जानकारी के मुताबिक दरिंदे की यह कोई पहली हरकत नहीं है। दरिंदा इससे पहले कई ऐसी घटनाओं को कर चुका है जिसने परिवार वालों को भी मुंह मोड़ने के लिए मजबूर कर दिया, लेकिन दरिंदे की सेहत पर इसका कोई असर दिखाई नहीं दिया। दरिंदा ऐसी हरकत कर रहा था जिससे लग रहा था कि दरिंदा अपने आप को मानसिक रूप से विक्षिप्त दिखाना चाहता है। पुलिस दरिंदे का पूरा इंतजाम करने में लगी है जिससे दरिंदा बचकर बाहर ना आ सके।
और इसके अलावा पुलिस ने उसके जो उस दिन के पहने हुए कपड़े थे उन सबको कब्जे में ले लिया है और उन सबको हम लोग फॉरेंसिक जांच के लिए भेज रहे हैं। और पीड़िता के जो सैंपल बरामद किए गए हैं उसे भी फॉरेंसिक जांच के लिए भेजा गया है। और इसमें सबके बयानों के आधार पे और साइंटिफिक एविडेंस के आधार पे विवेचना आगे प्रचलित रहेगी और सबका मिलान होने पर इसमें जल्द से जल्द चार्जशीट लगाया जाएगा और हम लोग जल्द से जल्द इसको सज़ा दिलाने का भी पूरा प्रयास करेंगे।
मासूम बच्ची के साथ घिनौनी करतूत करने वाला दरिंदा आखिरकार गिरफ्तार हो गया है। जनता चाहती है कि दरिंदों को फांसी के फंदे तक पहुंचाया जाए, ऐसी सजा दी जाए जिससे हर कोई याद रखे, सजा मिसाल बन सके। जनता मासूम बच्ची के इंसाफ के लिए लड़ाई लड़ रही थी। जिस तरीके से दरिंदे ने मासूम बच्ची के साथ दरिंदगी की, लोग चाहते हैं कि फांसी के फंदे तक पहुंचे। कानून तय करेगा आखिर दरिंदे को कितनी सजा और कैसी सजा मिलनी चाहिए। मासूम बच्ची के साथ दरिंदगी करने वाला दरिंदा पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। जिस समय मासूम बच्ची शौच के लिए जा रही थी, उसी दौरान रेलवे लाइन किनारे मौजूद साइद नाम के दरिंदे ने दबोच लिया और दुष्कर्म किया, मारपीट की। पुलिस अंजाम तक पहुंचाने की तैयारी में जुटी है। कड़ी सजा मिले इसके लिए पैरवी भी कर रही है। ऐसा बताया गया है कि दरिंदा मानसिक रूप से विक्षिप्त है, अपने जुर्म को कबूल कर लिया है। दरिंदे को इस बात का कोई पछतावा नहीं है कि उसने मासूम बच्ची के साथ दरिंदगी की। पूर्व में भी ऐसी घटनाएं वो कर चुका है, ऐसी जानकारी मिली है। अपने साथी अखिलेश दुबे के साथ राकेश कनौजिया, Sea News Agra.